आज सुभए से हम बाहर निकले और साड़े पांश की लगवक थे अंधेरा था बाहर तो पिल्लू लगा आई चुके थी और एदे के हम पिल्लू को बुला रहे थे चोटा पपी था तो नहीं आ रहा था पिर दे के सारी जगे जाड़ू लग चुकी थी ममी अंदर आ रहे थे हम अंदर से रोटी लेने के जाए तो बुला रहे थे तो भूक रहा था है दादी हमारी से जाड़ू लगा रही है वह अपने कमरे में बागी जगे लग चुकी थी हम लग फिर आए तो पानी घरम कर गए थे और ममी नीगू निचोड़ रहे हैं ती रसी नहीं निकल रहा अगज़ा है भाइया जी के लिए नाश्था अब तयार करेंगे तो चलिए पहले हमने आटा आजवाएन और जीरा और मिर्ची नमuk और सभी को डाल कर इसमें बाया डाल कर हम पनाएंगे पूडी भाइया जी के साने पानी रखा हुआ है तो हम इसको पीएंगी अभी हेलो माई यूटूब फैमिली कैसे हो आई आपके आप लोग अच्छे होगे बढ़ियां होगे और हम भी अभी अच्छे हैं तो देखे फ्रेंट्स हम अपने देवाजी के लिए सुबसे नास्ता बनाने के लिए आए हैं तो जाएंगे छतरपूर उपढ़ाई करते हैं तो ल बिए देखें नित्या जाए है विए देखें तो जी आगई वी मेई लाटो आगई है बोल रही मत करो कुछ काम चलो मेरे साथ है अरसां कर रही है क्या हुआ न बना चचुकली नास्ता है नहीं क्यों नहीं बनाए चचुकली नास्ता बना दे हम बना दे आ तो फिर आप उठो जबी तो बनाएंगे फिर चचुकलेट हो जाए बना थीक है आके परसान कर रही सुवेश से गोद में लेट गई है बोल रही है लेलो ममा थोड़ा सा तो लिए है अभी हम चलो उठो नहीं करते विला परसान बेट है विट्टू देखे प्रेंट शेक्षेक पूड़ी तल्मे की तहीं हो और आटासान शुक्री थे हैं देखे आटासान की अटोपीश दिये थे दादजी की पास की जाओ थो तो रहने लगे थी पिर भी काम परना था तो भीजना पड़ा उससे तो दुखे नहीं को पूड़ी सिखना श् कि यहां पिनम ममी घूम कर आ गई थी तो बोले लाओ हम पूरी सिखते हैं और तुम चाय चान के सबको दे आया था और ममी सेख रही थी तो यहां पे नानी के बाद हमारा रहे थे किचिन पर और देखे मारा दाल चावल और सारा चीज तैयार हो गया था सब खाना तो अगर आधाल नीशार हां तूछ राएँ से आज बना था दाल चावल रोटी वर यह त कर देख़े तेमाटर की चैटने शुबहिंमी जी ने बनाया था और ये देखिए ये है रायता तो रायता दादी बाबु को नहीं नहींगे जो कि दवाई चलती है उनकी तो हम अब देने जा रहे हैं दादी बाबु को खाना ये देखिए सिताने ज्यादा हो रही है टप में डूप के नहां रही है और एक जनक और देखिए आटा लेकर खे यह आटा लेके खिल रहे हैं अरे भावरा कान में गुज रहा है आवाज कर रहा है यह यह है फ्रेंस हमाई लाडो रेडी हो चुकी है तैयार हो गई नहां के अब बोलो आप कैसे हो लाइक करना सिस्क्राइब करना में अच्छा से बोलो आप अरे आप बोलो ना तो सभी लोगों ने खाना खा चुका था बरतन रखके हुए और देखें यहां पर काफी तेज दूप हो गई थी और लाडो को नहिला के हमने तैयार कर दिया था तो देखिए फिर वह आई तो यह देखिए यहां पर आकर सितानी करने लगी थी हम रूद काड़ने लगी थी और भिए काटके ट्रम के पीछे हैं यह यह देखो भी काट के ड्रम के पीछे हैं यह गंदी बाद कर रही है यह इलरगी गंदी बाद कर रही है इकाल नहीं वह जल खांगेसे और दूप बहुतत तेज आगई चलो दो जल्ड़ी से हो चलो जाओ लाग внеш्डर प्रेंच देखो हमारा सारा काम हो गया था और हम आ चुके हैं कमरे में और यह देखिए मेरी लाडो आई गोदी में बोल रही है लला करना है सोने के लिए लडी में लेट गई है बहुत सतानी करती है यह लोग नहीं बहुत सतानी करते हैं तो पता नहीं हम दो ही बच्चों को नहीं समाल पा रहे हैं पता नहीं हम लोग की ममें पापा चार लोगों को कैसे समाल होंगी हमें तो खुद ही नहीं पता हम तो दो ही में परशान हैं पूरे दिन भर शतानी करते रहते हैं बस दी को त तो अब चलिए हम आप लोगों से थोड़ी देर मिलते हैं और अपने बच्चे की थोड़ा से सुला दे यहां पर मेरी लाडो सोई नहीं सितानी कर रही है गी देखिए बोले ते सो जाओ तो बुलती नहीं सोना है सितानी कर रही है बोटल से खेल रही है लाइट जल गई अंदेला दिख रहा था ना इसलिए लाइट जला के कितना से तानी कर रही आप इतना सारा पूरा पानी पीलोगी आप इतना सारा बिस्तर में गिर जाएगा पानी चलो अटा बंद कर दो तो पीना है तो पीकी और बंद करो बहुत से तानी करती आप लोगे ना है और चलो सो जाओ अच्छा चच्चू की बाल खुझी करोगी जाओ चच्चू की बाल में खुझी करके फिर जल्दी से आना ठीक है ओके नहीं आओगा हमाई पास क्यों दादी के पास होगी ठीक है जाओ बाई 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 दो फ्रेंस देख्ये हमाई ल्याड़ चली गई दादी के पास और हम अभी अकेले बाटे हुए हैं तो फ्रेंस अभी जैसा कि हमारे अभी 31 स्क्राइबर हैं और अभी ज्यादा से ज्यादा मतलब कि जब बोलते हैं कि 50 स्क्राइबर हो जाते हैं तो हम लाइब आ सकते हैं तो फ्रेंस जब हमारे 50 स्क्राइबर हो जाएंगे तो हम भी लाइब आएंगे आप लोगों के साथ तो प्लीज लाइक, कमेंट और सिस्क्राइब करिएगा और जादा से जादा सपोर्ट करिए और कमेंट तो जरूर किया करिए आप लोग कमेंट करते नहीं हो कमेंट अच्छे लगते हैं हमें पढ़ने तो आप लोग कमेंट किया करिए तो हम मिलेंगे आप लोगों से इस ब्लोग पे तो आप सभी को रादे रादे